गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर थर्टी सिक्स आई है, इसे अच्छे से लेबल कीजिए, डेट डालिए, क्लास सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? Formation of Panchayati Raj and urban and Panchayati Raj and urban administration. ठीक है, यानी आज हम लोग जो है कि पंचायती राज कैसे बनता है या अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो कैसे बनता है, इसके बारे में जानेंगे। पंचायती राज को हमने पढ़ा था, रूरल एडमिनिस्ट्रेशन भी कहते हैं। ठीक है, तो अब हम लोग इसको ही पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है। तो पहले पंचायती राज को पढ़ते हैं, फिर रूरल को पढ़ेंगे, सॉरी फिर अर्बन को पढ़ेंगे। ठीक है, यहाँ लिखा है the Gram Sabha is a meeting of all adult, यानी कि ग्राम सभा जो है जितने भी अडल्ट हैं उनकी मीटिंग से बनती है। Anyone who is eighteen years old और more and who has the right to vote is a member of the Gram Sabha. कहते हैं कि ऐसा इंसान जो 18 साल का है या 18 साल से ज़्यादा का है उसको वोट देने का अधिकार है और वोटर लिस्ट में उसका नाम भी है, वो वोटर लिस्ट का मेंबर भी है। ठीक है, वो लोग क्या करते हैं, who lives in a area covered by a panchayat, और वो उसी एरिया में रहता है जिस एरिया की वो पंचायत है। ठीक है, every village panchayat is divided into wards, यानी कि पंचायत को क्या करते हैं, हर गांव को छोटे छोटे वार्ड्स में डिवाइड किया जाता है। यानी वार्ड किसे कहते हैं, small area. Each ward elect a representative who is known as the ward member panch. ठीक है, अब क्या होता है, हर एरिया से एक आदमी जो है वो क्या होता है, चुना जाता है, खड़ा होता है, रिप्रेजेंटेटिव होता है, प्रतिनिधि होता है, जो वार्ड मेंबर के नाम से चुना जाता है। All the member of the Gram Sabha, और जितने भी मेंबर्स होते हैं ग्राम सभा के, ऑल्सो इलेक्ट अ सरपंच। वो क्या करते हैं, एक सरपंच को चुनते हैं, who is the panchayat president, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, वो पंचायत का प्रेसिडेंट कहलाता है। The ward panch and the sarpanch from the Gram Panchayat, ये सब लोग मिलके क्या करते हैं, ग्राम पंचायत के जो पंच है, सरपंच है, ये सब मिलके ग्राम पंचायत को बनाते हैं। The Gram Panchayat is elected for five years, यानी कि जो ग्राम पंचायत है वो एक बार बनती है तो पाँच साल तक की कार्य करती है। आगे बोलते हैं the Gram Panchayat has a secretary who is also the secretary of the Gram Sabha. कहते हैं ग्राम पंचायत का एक सेक्रेटरी होता है जो ग्राम सभा का भी सेक्रेटरी कहलाता है। This person is not an elected person but it is appoint by the government. कहते हैं कि ये जो आदमी होता है यहाँ पे जो आपको बता रहे सेक्रेटरी, ये जो है एक नॉर्मल पर्सन नहीं है, ये इलेक्टेड यानी इलेक्शन के थ्रू जीत के नहीं आता है, बल्कि इसे गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाता है। The secretary is responsible for calling the meeting of the Gram Sabha. Secretary ही ये काम करता है, ग्राम सभा की मीटिंग बुलाता है, ग्राम पंचायत की मीटिंग बुलाता है and keep a record of the proceeding, और जो भी काम हुआ है, जो भी निर्णय लिए गए हैं, कुछ भी जो भी काम हुआ है उसका रिकॉर्ड रखने का काम भी किसका होता है, सेक्रेटरी का होता है।
ठीक है, तो ये तो हुआ आपका पंचायती राज। अब हम लोग बात करते हैं अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन की, तो बोलते हैं the city is divided into different wards and wards councillor get elected. कहते हैं सिटी जो है वो अलग अलग वार्ड्स में डिवाइड की जाती है और वार्ड काउंसलर होते हैं, ठीक है, उनको इलेक्टेड किया जाता है, उनका इलेक्शन होता है। All adult living in ward, यानी वो सारे बड़े लोग, अडल्ट लोग जो उस वार्ड में रहते हैं, यानी अब अडल्ट किसे कहा गया, ऐसा इंसान anyone who is 18 years old और more and who has the right to vote and whose name in the voter list. कहते हैं अब यहाँ अडल्ट किसको कहा है, ऐसे इंसान को जो 18 साल का है या 18 साल से ज़्यादा का है, जिसको वोट देने का अधिकार है और वोटर लिस्ट में उसका नाम है। वो क्या करता है, अपने काउंसलर को चुनता है, कैसे, वोट देके। All the councillor together elect the mayor who is the head of the corporation. आप कहते हैं जितने भी आपके जो काउंसलर होते हैं वो मिलके मेयर को चुनते हैं, ठीक है, जो कि आपका इस कॉरपोरेशन का क्या कहलाता है, हेड कहलाता है। The councillor and the mayor together constitute the corporation of five years. कहते हैं मेयर और काउंसलर मिलके इस चीज़ को कितने साल के लिए चलाते हैं, पाँच साल के लिए। जैसे कि अभी हमने ग्राम पंचायत में पढ़ा, वो भी पाँच साल के लिए होती है, ये भी पाँच साल के लिए होता है, ठीक है। आगे क्या बोलते हैं, the complicated decision that affect the entire city are taken by the group of councillors from uh, who are committed to decided and debated issues. अब कहते हैं कि यही लोग मिलके क्या करते हैं, पूरी सिटी को जो है, सिटी के जो भी कानून है उसको करते हैं, उस पर डिबेट करते हैं, है ना, डिसाइड करते हैं हर मुद्दे पे जो भी है, और उसको ही लागू करने का काम ये लोग करते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। आप देखिए यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन लिखा है, is the election of gram panchayat held, यानी कि ग्राम पंचायत का जो इलेक्शन है वो किस प्रकार होता है, किस तरह से उसका किया जाता है। चलिए इसका आंसर देखते हैं कि अब आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे कि भाई जो आपके गांव होते हैं, एवरी विलेज एक पंचायत होती है, उसको डिवाइड करते हैं वार्ड्स में, यानी छोटे छोटे एरिया में, ठीक है। और हर वार्ड का क्या होता है, एक रिप्रेजेंटेटिव होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, वार्ड मेंबर या फिर पंच कहते हैं, ठीक है। और फिर सारे मेंबर्स जो है वो मिलके क्या करते हैं, सरपंच को चुनते हैं, और सरपंच जो है वो उनका प्रेसिडेंट कहलाता है। और साथ ही साथ दोनों लोग मिलके क्या करते हैं, सरकार बनाते हैं, जो कि पाँच साल के लिए राज करती है, ठीक है। लिख लेंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, how is the municipal corporation elected conduct, यानी कि इसका इलेक्शन किस तरह से, म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन का इलेक्शन किस तरह से कंडक्ट किया जाता है, बताइए। तो चलिए इसका आंसर देख के वीडियो का फिनिश करते हैं।
तो देखिए आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, the city is divided into different ward. देखिए बेटा इसका आंसर लंबा होगा क्योंकि उन्होंने पूरा प्रोसेस पूछा है आपसे, ठीक है। तो आप इसको पूरा लिखेंगे कि भाई पहले तो सिटी को डिवाइड किया जाता है अलग अलग वार्ड्स में, वार्ड्स के काउंसलर चुने जाते हैं और वो काउंसलर मिलके क्या करते हैं, मेयर को चुनते हैं, है ना। और फिर काउंसलर और मेयर मिलके क्या करते हैं, अपनी सरकार बनाते हैं, कॉर्पोरेशन बनाते हैं, और वो कब तक की काम करती है, पाँच साल के लिए काम करती है। कर लेंगे। चलिए तो आज की worksheet को हम लोग यहीं खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.